Hello friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो इस बारिश में हम लोग बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिक्स भजिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग आलू को अच्छी तरीके से कद्दूकस कर लेंगे और आलू को कद्दूकस करने वक्त हमें इसमें पानी भी डाल देना है जिससे कि आलू हमारा काला ना हो। और आलू कद्दूकस हो जाने के बाद हमें इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। तो इसमें हमें पानी डाल के अच्छे तरीके से निचोड़ के दूसरे प्लेट में रख लेना है। तो मैं यहाँ पे गाजर को कद्दूकस करके ले ली हूँ। गाजर कद्दूकस कर लेने के बाद यहाँ पे मैं आलू को कद्दूकस करके ले ली हूँ और मैं यहाँ पे प्याज को स्लाइसली चॉप करके ले ली हूँ। तो सबसे पहले हम लोग एक बोल ले लेंगे और बोल में आलू कद्दूकस किया हुआ डाल देंगे। आलू डाल देने के बाद हम लोग प्याज डाल देंगे और प्याज डाल देने के बाद हम लोग इसमें गाजर डाल देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें चॉप किया हुआ हरी मिर्च ऐड कर देंगे। हरी मिर्च ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। बाकी लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद अनुसार भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग इसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला ऐड कर देंगे। उसके बाद हम लोग इसमें आधा कटोरी बेसन ऐड कर देंगे। बेसन ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें चार चम्मच चावल का आटा ऐड कर देंगे। बाकी चावल के आटा की जगह पे आप कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग इसमें चार चम्मच सूजी ऐड कर देंगे। इससे पकौड़े हमारे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। उसके बाद हम लोग इसमें धनिया पत्ती चॉप किया हुआ ऐड कर देंगे और लास्ट में स्वाद अनुसार नमक ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और लास्ट में हमने नमक इसलिए ऐड किया है क्योंकि नमक से पानी रिलीज़ होगा इस वजह से। और दूसरी तरफ हम लोग कढ़ाई भी चढ़ा देंगे तेल डाल के और तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। और तेल गर्म हो जाने के बाद हम लोग इसमें तीन चम्मच के लगभग गर्म तेल ऐड कर देंगे। इससे पकौड़े हमारे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी एंड क्रंची बनेंगे। और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए दूसरा तरफ हमारा तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम लोग इसमें पकौड़े ऐड कर देंगे और पकौड़े ऐड कर देने के बाद हमें इसे दो मिनट तक बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। और जब ये अच्छे से पक जाएगा, नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब हम लोग इसे पलट देंगे और दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे पकौड़े को अच्छे से तल लेना है। तो ये देखिए दोनों तरफ से पकौड़े हमारे अच्छे से तल चुके हैं। तो अब हम लोग इसे निकाल लेंगे और ठीक इसी तरीके से हम सारे पकौड़े बना लेंगे। तो अब हम लोग ग्रीन चटनी बना लेंगे। तो आज की ग्रीन चटनी मैं थोड़ा सा डिफरेंट बनाऊंगी। तो सबसे पहले हम लोग ग्राइंडिंग जार ले लेंगे और उसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे। धनिया की पत्ती डाल देने के बाद हम लोग इसमें प्याज और लहसुन ऐड कर देंगे। प्याज लहसुन ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। तो आप जितना तीखा खाते हो उस हिसाब से हरी मिर्च ऐड कर दें। उसके बाद हम लोग इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें नींबू का रस ऐड कर देंगे। तो कम से कम आधा नींबू का रस हमें ऐड कर देना है और उसके बाद इसे हमें ग्राइंड कर देना है।
तो ये देखिए, चटनी हमारा बनके रेडी हो चुका है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटनी बनता है, जिसे आप किसी भी पकौड़े के साथ सर्व कर सकते हैं। तो अब हम लोग इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे और पकौड़े को भी सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए, बारिशों में गर्मा गर्म पकौड़े हमारे बनके रेडी हो चुके हैं और बिल्कुल आसानी से बिना किसी झंझट के हमने पकौड़े बना लिए। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस पकौड़े की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करो, कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा। बाकी ये पकौड़े की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और इसे मैंने सर्व किया है जो ग्रीन चटनी हमने बनाया था उसके साथ और साथ में ये इमली की चटनी है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.